हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों nba के बारे में बात करेंगे, सैक्रामेंटो वर्सेस मिनेसोटा के बीच मैच होने वाला है। इस गेम में क्या है भाई लोग कि यहाँ पर जो है उसका मेन प्लेयर मिनेसोटा का main player Karl Anthony Towns नहीं खेलने वाला है, उसकी जगह मेरे ख्याल से नाज रीड स्टार्ट कर सकता है, ठीक है, या तो फिर कार्ल एंडरसन स्टार्ट कर सकता है, देखना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे दोस्तों सैक्रामेंटो किंग्स की बात करूँ तो सेम ही स्टार्टिंग लाइनअप रहने वाली है, कोई भी चेंजेस नहीं है। इस गेम में अगर बैटिंग की बात करूँ तो मेरे ख्याल से एक गेम सैक्रामेंटो किंग्स जीत सकता है, यानी कि जीत सकता है, मेरे ख्याल से ज़्यादा चांस तो उसके ही बन रहे हैं, ठीक है। तो बाकी अभी स्टार्टिंग लाइनअप से और, और, और मैं क्या करूँ वो पहले मैं देख लेता हूँ कि इस गेम में पिछले मैचेस का परफॉर्मेंस कैसा रहा था। चलिए मैं आपके साथ देखता हूँ। ये लास्ट गेम रहा था दोस्तों सैक्रामेंटो का, तेईस तारीख को मैच हुआ था, फिनिक्स सन्स को हराया था, जिसमें हैरिसन बार्न्स ने अच्छा काम किया था, 19 पॉइंट स्कोर किया था, ट्रिपल डबल लगाया था दोस्तों डोमांटास सबोनिस ने। कीगन मरे लास्ट के दो तीन गेम से तो भाई बहुत बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे फॉक्स की बात करूँ तो फॉक्स का भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा था। कीगन मरे मेरे ख्याल से पिछले चार मैचेस में से तीन मैचेस बहुत बढ़िया खेला था। अभी दोस्तों केविन हर्टर कुछ खास का परफॉर्मेंस तो दे नहीं रहा, लेकिन इस टाइप का भी परफॉर्मेंस दे तो भी अच्छा है। इसमें अगर थोड़ा सा पाँच छः पॉइंट अगर एक्स्ट्रा हो जाते तो ये परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया हो जाता। बाकी बेंच से आके आप प्लेयर्स का भी परफॉर्मेंस चेक कर सकते हो, जिसमें से उसका सबसे मेन प्लेयर है Malik Monk. Second last game की बात करूँ किंग्स की तो हो हार गए थे वन साइड तरीके से दोस्तों, बोस्टन सेल्टिक्स के हार गए थे, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। अभी दोस्तों dream11 team के बारे में बात कर लेंगे, ठीक है, लेकिन उससे पहले हमारे इस जो है पिछले आज जो हमने nba के मैचेस खेले हैं उसके कुछ रिकॉर्ड्स मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये पहला मैच है, दूसरा है, तीसरा है, यानी कि दोस्तों चार मैचेज हमारे क्लीन स्वीप रहे थे और दो मैचेस के यहाँ पे मैंने विनिंग स्क्रीनशॉट पोस्ट किए थे। आप देख सकते हो फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज़ की विनिंग, ट्वेंटी एट रुपीज़ थाउजेंड की विनिंग, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सॉरी ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ की विनिंग। तो यहाँ पे दोस्तों आज के ही मैचेस के विनिंग स्क्रीनशॉट है, मेरे को पोस्ट करना बाकी है, ठीक है। अभी मैं आपको पोस्ट करके सेंड करूँगा, ये सारी की सारी विनिंग यहाँ पे देख सकते हो। तो हम दोस्तों इसी तरीके से आपको विनिंग कराना चाहते हैं और कल भी एक बहुत बड़ा सा विनिंग हुआ था, ये देख सकते हो। तो प्लीज़ आप विनिंग करना स्टार्ट करिए, खास करके बास्केटबॉल एक अच्छा सा स्पोर्ट्स है, आपको प्रॉफिट कराने के लिए मैं आपका सब कुछ हेल्प करूंगा। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस कमेंट सेक्शन में आपको टॉप पे पिन किया हुआ कमेंट मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, वो आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी है, ज्वाइन कर लेना। मिनेसोटा टिम्बरवुल्व्स दोस्तों इस सीजन की बहुत बड़ी टीम है, बहुत ही बढ़िया काम करके दे रही है। लास्ट गेम देख सकते हो लेकर्स के खिलाफ हुआ था और लेकर्स कुछ खास नहीं खेल रही, घटिया खेल रही है। यहाँ पे एंथनी एडवर्ड्स की बात करूँ दोस्तों, आप परफॉर्मेंस उसका देख सकते हो, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था और रूडी गोबर्ट ने भी अच्छा काम किया था दोस्तों। अभी मैकडैनियल अच्छा खेलेगा क्योंकि दोस्तों मेरे ख्याल से अच्छा अच्छा खेलेगा नहीं, अच्छा उसका टाइम मिलेगा, ठीक है। अगर टाइम मिलता भी है तो अच्छा खासा काम वो करके दे सकता है, रिबाउंड भी वो सो ले सकता है। उसके बाद कार्ल एंथनी टाउन्स कल है नहीं तो माइक कनली दे। अभी दोस्तों इस साल क्या हो रहा है, कई मैचेस मैंने देखे हैं अभी जो जो खिलाड़ियों को आउट बता रहे हैं वो कभी-कभी दोस्तों इन हो जाते हैं।
तो प्लीज़ आप टेलीग्राम चैनल पे यहाँ पे वेट करिएगा फाइनल लाइनअप का, फाइनल टीम का, क्योंकि दोस्तों कभी कभी ऐसा, अभी ऐसा नोटिस आ ही गया है कि कार्ल एंथनी टाउन्स कल खेलने ही नहीं वाला, लेकिन लास्ट के दब दस पंद्रह मिनट बचते हैं तब ऐसा बोल देते हैं कि वो खेलने वाला है, तो सारा का सारा दोस्तों उल्टा पड़ जाता है, चेंज हमें करना पड़ता है। तो वो सब इसीलिए अपडेट चेक करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, जो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। तो यहाँ पे कनले का भी परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हो, अच्छा रहा था, यानी कि उसकी पूरी की पूरी स्टार्टिंग लाइनअप बहुत ही बेस्ट खेल गई थी। बेंच से आके कार्ल एंडरसन देख सकते हो, नाज रीड काफ़ी अच्छा चल रहा है, निखिल अलेक्जेंडर होकर है, ट्रॉय ब्राउन जूनियर है। ड्रीम इलेवन टीम के बारे में बात कर लेंगे। अभी क्या है भाई लोग, दो ऐसे खिलाड़ी है जो आपको बहुत हेल्प करेंगे। सबसे पहले तो एंथनी एडवर्ड्स और यहाँ पे दोस्तों डोमांटस सबोनिस, ये दोस्तों स्टार प्लेयर और वाइस कैप्टन की यहाँ पे जोड़ी रहने वाली है। तो अभी हम सभी सेक्शन में से किसी एक खिलाड़ी को तो पिक करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे कार्ल एंथनी टाउन्स है नहीं, बाकी ये सारे प्लेयर्स उतने अच्छे कोई खास ऑप्शन है नहीं। वेजन को है, ट्रॉय ब्राउन जूनियर है, कीगन मरे है, जिसमें से दोस्तों जिस तरीके से कीगन मरे काम कर रहा है तो वो भी अच्छी पिक्स आपके लिए हो सकता है। तेरह क्रेडिट में लोग ज़्यादा क्रेडिट की पिक है, लेकिन अभी हमारे पास अगर क्रेडिट होते हैं तो हम उसको लेंगे, वरना हम उसको ड्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है। उसकी जगह ट्रॉय ब्राउन जूनियर काफ़ी सेफ पिक आपके लिए हो जाएगा। उसका स्मॉल फॉरवर्ड में दोस्तों कार्ल एंडरसन है, यहाँ पे हैरिसन बार्न्स सबसे सेफ पिक है, मैकडेलर दोस्तों सात क्रेडिट में बहुत बड़ी अच्छी सी पिक है, उसको ले लेंगे हम। यहाँ पे मलिक मोंक को नहीं लेंगे, केविन हटर को ले लेंगे। दोस्तों दोनों अच्छी पिक्स होने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए। यहाँ पे दोस्तों हम शायद माइक कनली को ले, क्योंकि अगर माइक कनली को हम लेते नहीं है तो बाकी सारी पिक्स उतनी अच्छी कोई खास पिक्स बन नहीं जाती। इसी वजह से दोस्तों हमें और के एलिस भाई ले सकते हो, के एलिस साढ़े चार क्रेडिट में अच्छी पिक है, क्योंकि बेंच से आके वो अच्छा कर रहा है। बाकी फॉरवर्ड में अगर हम यहाँ पे कीगन मरे लेते हैं तो हमारे पास रूडी कोबर्ट का क्रेडिट बच जाएगा। तो इस पे दोस्तों एक दिक्कत, सिर्फ एक ही दिक्कत इसमें आने वाली है कि यहाँ पे कंडली लेना है तो कंडली, वरना कंडली की जगह दोस्तों आप ले सकते हो नाज रीड को। इस तरीके से आपको प्रीव्यू देखने को मिल सकता है, ठीक है। मेरे ख्याल से नाज रीड कंडली से अच्छा हो सकता है, ठीक है। बाकी मेरे को फाइनल जो है लाइनअप का वेट करना पड़ेगा, उसके मुताबिक ही मैं आपको अपडेट सेंड कर पाऊँगा। बाकी दोस्तों अभी स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन हो गया है, ग्रैंड लीग की पिक्स एक्स तो मैंने आपको बता दी है। बाकी और मोर ग्रैंड लीग की पिक्स की बात करूँ तो यहाँ पे तो भाई लोग कोई है नहीं, कार्ल एंडरसन एक अच्छी पिक है, केविन हटर मलिक मोक मैंने आपको बता दी है, बाकी उतनी अच्छी कोई नहीं है, ठीक है। जो भी ऑप्शंस था इस मैच के बारे में बहुत झड़प थी, बहुत क्विकली मैंने आपको बता दिया है। सॉरी भाई लोग ये वीडियो क्विक बन गया है क्योंकि दोस्तों मॉर्निंग का टाइम होता है, बहुत यहाँ पे लोगों को जो है शॉर्ट वीडियो देखना ही पसंद है इसके लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर।